So hello guys and welcome to my channel. So friends, मैं हूं सचिन शुक्ला और आप देख रहे हैं A2zpractical। So friends, आज जो experiment है वो chemistry का experiment number 10 है और ये बेसिकली experiment number 10 से आप मत इसको याद रखो, इसको याद रखो कि मैं जो experiment कराने वाला हूँ वो chemistry का experiment है और इसका एम बेसिकली क्या है, एम तो छोड़ो, मैं इसको चीज़ें इसमें बता देता हूँ। इसमें बेसिकली हम chloroform और acetone का ना enthalpy डिटरमाइन करने वाले, मतलब कितना acetone में chloroform या chloroform में acetone डालने के बाद कितनी एनर्जी रिलीज होती, कितनी एनर्जी मतलब कित, ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है कि एंडोथर्मिक रिएक्शन है, एनर्जी एब्जॉर्ब हो रहा है कि एनर्जी इवॉल्व हो रहा है, वो सारी चीज़ें हम लोग चेकआउट करने वाले हैं और देखेंगे कि क्या ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, क्या ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है। अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन रहेगा तो टेम्परेचर बढ़ेगा और एंडोथर्मिक रिएक्शन रहेगा तो टेम्परेचर क्या होगा, ड्रॉप हो जाएगा। ठीक है, एक्सोथर्मिक मतलब वही होता है टेम्परेचर का इवॉल्व होना और एंडोथर्मिक रिएक्शन मतलब क्या होता है, टेम्परेचर का ड्रॉप होना, मतलब टेम्परेचर खुद एब्जॉर्ब होता है। तो यहाँ पे क्या होता है बेसिकली acetone और chloroform आपस में रिएक्ट करके ना एक बॉन्डिंग जनरेट करते हैं और जब वो बॉन्ड फॉर्म होता है तो वहाँ पे एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होता है, इन्वॉल्व होता है। तो चलो मैं experiment फटाफट स्टार्ट करता हूँ। ये आपका experiment number 10 है और इसमें टू डिटरमाइन करना है enthalpy between chloroform and acetone, इन दोनों का रिएक्शन है। So let's start. So friends, ये आपके अपरेटस है जो आपको यूज होंगे। ये आपको पॉलीथीन बॉटल दिख रहा होगा, ठीक है, ये थर्मामीटर है, ठीक है, ये है acetone, ये है chloroform और ये हमारे पास सिलेंडर है और मैं एक बीकर लिया हूँ। ठीक है, आपको क्या करना है, आपका पहला प्रोसीजर बहुत ही आसान है, आपको acetone और chloroform का क्या देखना है, enthalpy देखना है। ठीक है, कितना enthalpy change हो रहा है। तो आपको पहला प्रोसीजर है take a 25 M L of acetone in a dry polythene bottle. ठीक है, तो ये मैंने पॉलीथीन बॉटल को अंदर से ड्राई किया हुआ है। ठीक है, ये हमारा ड्राई पॉलीथीन बॉटल है। तो मैं क्या करूँगा, 25 एम एल acetone लूँगा। मैं इसको थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ, जगह बना देता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, 25 एम एल क्या लूँगा मैं यहाँ पे ड्राई acetone. ठीक है, तो मैंने क्या ले लिया, 25 एम एल ड्राई acetone ले लिया और इसको मैं पॉलीथीन बॉटल में ट्रांसफ़र करूँगा। और आपको क्या करना है, इसका टेम्परेचर नोट करना है। So that is your initial temperature, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, इनिशियल टेम्परेचर। तो मैं इसका टेम्परेचर यहाँ से नोट करता हूँ, ठीक है, और देखता हूँ कि इसका इनिशियल टेम्परेचर क्या है। इसका जो टेम्परेचर कितना आ गया मेरा 20, क्योंकि 25 क्यों आ रहा है पता है, फिलहाल बहुत ज़्यादा बारिश है, बहुत रूम का टेम्परेचर थोड़ा डाउन है, तो इसलिए इसका जो टेम्परेचर आ रहा है वो कितना आ रहा है, 25 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब, अब हम क्या करते हैं, मैं इसको निकाल देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, मैं इसको यहाँ पे निकाल देता हूँ। अब दूसरी जगह मैं लूँगा, ये दूसरा सिलेंडर मैंने लिया है, मैं लूँगा कितना, chloroform लूँगा। Chloroform मुझे कितना लेना है, 25 एम एल। सेम chloroform आपको लेना है कितना, 25। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लूँगा 25 एम एल chloroform।
ये हो गया ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव मैंने क्या ले लिया यहाँ पे? chloroform. यहाँ पे मैंने ले लिया ये chloroform. ठीक है फ्रेंड्स, एक बीकर में लेना रहता है आपको और आपका इसको इनिशियल टेम्परेचर नोट करना रहेगा। ठीक है, मैं इसका भी इनिशियल टेम्परेचर नोट कर ले रहा हूँ कितना है। तो फिलहाल इसका जो इनिशियल टेम्परेचर है वो यहाँ पे मुझे शो हो रहा है ये ट्वेंटी सिक्स हो रहा है। तो इसका जो इनिशियल टेम्परेचर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब मैं क्या करने वाला हूँ, थर्ड स्टेप है, ये तुम्हारा टी टू हो गया, तुम्हारा टी वन हो गया। Add chloroform from the beaker to the polythene bottle containing acetone and stir to mix. ये chloroform है, आपको इसको acetone में डालना है, ये चीज़ें याद रखनी पड़ेगी आपको। तो मैं इसको क्या करता हूँ, इसको आपको मैं, इसको मैं धीरे धीरे इस acetone में पुट करता हूँ। ठीक है, और इसको मैं बंद कर दूंगा यहाँ पे और इसको हल्का सा शेक करना है। ठीक है, इसको मैं यहाँ पे उस बंद कर दूंगा क्योंकि हमें दोनों को मिक्स करके ना इसका टेम्परेचर नोट करना है, इसको शेक करना है और उसका टेम्परेचर जो भी हमें क्या करना है नोट करना है। ठीक है, काफ़ी हीट प्रोड्यूस कर रहा है यहाँ पे, फिलहाल इसकी हीटिंग ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखते हैं इसका टेम्परेचर कितना राइज होगा ये। तो फिलहाल तो ये थर्टी फाइव पहुँच गया है, थर्टी सिक्स पहुँच गया है। ठीक है फ्रेंड्स, कितना पहुँच गया ये, thirty six. T, T one T two तो आपको पता चल गया, टी वन आपका कितना था ट्वेंटी फाइव, टी टू आपका ट्वेंटी सिक्स था, और जिसको हम वहाँ पे टी फोर लिखेंगे जब दोनों को मिक्स किया गया था आपके उसमें चार्ट में, तो दैट इज़ जो थर्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस। कितना है वो, थर्टी फाइव। ठीक है, थर्टी फाइव इनफ है। तो ये कितना हो जाएगा, thirty five degree Celsius. So friends finally uh, मेरा जो इनिशियल टेम्परेचर था वो लाइक uh, आपने देखा होगा किस हिसाब से था, और आपको मिक्स करने पे आपने देखा कि 35 डिग्री सेल्सियस मुझे मिली। तो आप मेरे सामने चार्ट ओपन हुआ देख रहे होंगे, वहाँ पे बेसिकली सारे टेम्परेचर मैं लिख रहा हूँ और वहाँ पे कॉलम में दिया हुआ है कि टी थ्री आपको फाइंड आउट करना है, जिसके जिस किसके थ्रू आएगा, T one plus T two करना है। तो जैसे आप टी वन और टी टू को प्लस करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, टी थ्री, और टी फोर आपको जो मिला मिला वो कितना मिला, थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस। ये टी फोर हो गया। अब आपको क्या निकालना है फिर, राइज, राइज इन टेम्परेचर। तो डेल्टा टी करना है आपको, तो T four minus T three करना है। क्या करना है आपको, T four minus T three. तो आपको दिख रहा होगा T four minus T three, आप ऐसे कीजिए two T four minus T three, आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, अब आपको दैट इज़ जो डेल्टा टी, तो आपको नीचे कैलकुलेशन में देख रहा देख रहे होंगे आपको डेल्टा टी की वैल्यू पुट करनी है, आप वहाँ पे डेल्टा टी की वैल्यू पुट कर दीजिए, आपको मल्टीप्लाई कीजिए और लास्ट में फ्रेंड्स आपको ये आंसर मिल जाएगा। तो ये बहुत ईजी experiment है और इस experiment में होता क्या है कि जब ये acetone और chloroform आपस में बॉन्ड बनाते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी रिलीज होती है, दैट इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और ये बहुत ही मतलब बहुत ही मज़ेदार practicals है chemistry का। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें, मुझे इस चैनल पे आप अपना सपोर्ट ज़रूर दें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और thank you for watching this video and please subscribe A2Z practical. Thank you.